Hello everyone, सरकार द्वारा इंडियाज कोविड वैक्सीनेशन ड्राइव में नए आदेशों की अनाउंसमेंट के बाद आज pharma stocks में तेज़ी दिखाई दी थी। इसके अलावा कोविड-19 केसेस में लगातार गिरावट ने बाजार में तेज़ी को समर्थन दिया है। साथ ही गवर्नमेंट ने प्राइवेट हॉस्पिटल्स में Covishield, Covaxin और Sputnik V में एडमिनिस्ट्रेशन के लिए चार्जेस को रिवाइज किया है। Nifty Pharma ने डॉक्टर रेड्डीज लैब को छोड़कर हैवीवेट stocks में बढ़त के साथ ब्रॉड बेस्ड बाइंग रिपोर्ट की है। सुबह करीब 11:15 बजे Nifty Pharma 75.40 पॉइंट्स यानी 0.53% की तेजी के साथ 14,265.25 पर कारोबार कर रहा था। इंडेक्स ने इंट्राडे हाई 14,362.45 और इंट्राडे लो यानी 14,208.50 को छुआ है। बुल मार्केट में Biocon ने 2.6% की बढ़त हासिल की और उसके बाद Torrent Pharma ने 1.7% को बढ़ा दिया। Cadila Healthcare 1% से बढ़ा, जबकि Divis Lab 0.8% बढ़ा। Lupin और Alkem Lab में 0.6% बढ़त देखी गई। Cipla, Sun Pharma और Aurobindo Pharma में मामूली बढ़त दिखाई दी थी। हालांकि डॉक्टर रेड्डीज लैब में 0.2% की गिरावट आई, साथ में वो पीछे रह गया है। इंडियन गवर्नमेंट ने यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ वैक्सीनेशन को प्राप्त करने के लिए वैक्सीन्स के लिए नया आदेश जारी किया है। सेंटर ने अनाउंस किया है कि 18 साल से अधिक के गवर्नमेंट हेल्थ फैसिलिटीज में कोविड-19 वैक्सीन के डोसेस फ्री ऑफ कॉस्ट प्राप्त कर सकते हैं। मंडे को नेशनल कोविड वैक्सीनेशन प्रोग्राम के गाइडलाइंस में इन चेंजेस की प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंसमेंट किया कि इमीडिएट फॉलोअप में यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को Covishield के 25 करोड़ डोसेस और भारत बायोटेक के साथ 19 करोड़ डोसेस ऑफ कोवैक्सीन के लिए ऑर्डर प्लेस किया है। इंडिया में पिछले 24 घंटों में 92,596 न्यू केसेस रिपोर्ट किए, जबकि पिछले 24 घंटों के दौरान 1,62,664 पेशेंट्स ठीक हुए हैं। India's active case load 57 days के बाद 13 लाख से भी कम हो गया है। ऐसे इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए बने रहिए 5paisa channel के साथ, लेकिन सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय।